अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए आज हम मुलांग चार के बारे में बात करेंगे कैसे होते मुलांग चार के जातक आईए जानते हैं जिन व्यक्तियों का जन महीने की चार, तेरा, बाइस और एकतिस तारिक को हुआ है उनका मुलांग चार होता है मुलांग चार राहू का नमबर माना गया है चार नमबर वाले जातक की लाइफ एक जैसी नहीं चलती इनके जीवन में काफी उतार चड़ाओ आता है इनको बहुत हार वर्ग करते हुए देखा गया है तब जाकर इने सफलता मिलती है इनके अंदर काफी क्रोध भी देखा गया है मुलांग चार के जातक के बिहार में कठोड़ता देखने को मिलती है इस कारण इनके सत्रू बहुत होते हैं बुलांक चार वाले मनमौजी होते हैं यह अपना रास्ता खुद बनाते हैं मुलांक चार वाले ज्यादा तर तंतमन जोतिष में, राजनीती में, मेडिया में देखे गए हैं अंक चार का अगर विवाहिक जीवन देखा जाए तो इनका विवाहिक जीवन सुख में नहीं होता अंक चार वालों को नशे से दूर रहना चाहिए क्योंकि ये नशे में बहुत जल्दी पड़ जाते हैं अंक चार वालों को गायती मन का जाप करना चाहिए इससे इनकी लाइफ में जो दिक्कते आती हैं वो काफी हद तक कम हो जाती है मुलांग चार के जा तक एहनकारी होते है मुलांग चार वालों की जिन्दगी में काफी चुनोतियां आती है फिर भी ये अपनी आर्थिक स्थिती को मजबूत रखते है मुलांग चार वाले प्रेम की जाल में बहुत जल्दी पढ़ जाते हैं मुलांग चार वाले जादा तर प्रेम विवाही करते हैं इनकी विसेस्ता के बारे में बात करें तो ये बड़े बड़े परिवर्तन कर डालते हैं इनकी आर्थिक इस्थिती खराब हो तो इनके रहन सहन से बिलकुल भी पता नहीं चलता ये रही इसी दिखते हैं मुलांगचार का सुब्धिन है रविवार, सोमवार और सनीवार मुलांगचार की सुब्धितिया है एक, दो,rav, चार, साथ, Тेरा और बाइस मुलांगचार का सुब्ध रंग है स्लेटी और डार्क पुलू ये थी मुलांग चार के बारे में कुछ बाते दोस्तो अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिए जैम आता दे